काल आज हम बात करेंगे six alternative of refined sugar. Actually हम लोग जो शुगर खाते हैं ना, हमारे किचन में जो आम तौर पे मिल जाता है रिफाइंड शुगर, वो हमारी हेल्थ पे ना बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देता है और उसका कोई भी बेनिफिट नहीं है हमको। इसके काफ़ी ज़्यादा नुकसान ही है। तो आज मैं उनके आपको कुछ ऑल्टरनेटिव्स बताऊंगी जो हमारी सेहत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे और आपको इजीली अवेलेबल भी हो जाएंगे। They are hundred percent naturals. अगर आपने इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do like and subscribe and share with your friends. सबसे पहले आता है कोकोनट शुगर। आपको पता है coconut sugar is so healthy for us. It is full of iron, potassium, zinc and calcium. इसमें ये सब इतना अच्छा प्रेजेंट होता है। अगर आप कोकोनट शुगर यूज़ करना चालू करेंगे, इसे आप कहीं पे भी किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, आपकी चाहे स्वीट्स हो, मिल्क हो, आप जो भी चीज़ बना रही हैं, मतलब आप इसको as a alternative to sugar use कीजिए। इसमें जो ग्लाइकोसेमिक इंडेक्स होता है ना, इसका शुगर से बहुत लो होता है। शुगर का 68 होता है, इसका 35 होता है। आपको पता है जिस चीज़ का ग्लाइकोसेमिक इंडेक्स कम होता है वो हमारी बॉडी में बहुत धीरे एब्जॉर्ब होती है और हमको हमारा जो ब्लड शुगर है उसको रेज नहीं करती है। तो coconut sugar is better than the refined sugar. Second important, date sugar. जो डेट्स होते हैं ना, वो एक one of the sweetest fruit available on the earth है। आपको पता है date sugar is full of fibre. इससे हमारा आयरन, हीमोग्लोबिन का लेवल भी इंक्रीज हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हमको ठीक हो सकती है। ये बहुत ही मिनरल एंड विटामिन से रिच होता है और आपको पता है इसको आप घर में भी बना सकते हैं। डेट शुगर को आपको बस डेट्स को ड्राई रोस्ट करना है और उसको मिक्सी में आपको फाइनली ग्राइंड कर लेना है। उसको आप फिर किसी भी चीज़ में यूज़ कीजिए, चाहे बेक करने में, आप खीर बनाते हैं या दूध पीते हैं, कर्ड, उसमें आप ऑल्टरनेटिव टू शुगर यूज़ कीजिए। आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल है डेट शुगर। इसमें हाई फाइबर कंटेंट होता है जो हमारी बॉडी को क्लिनस करने में, डिटॉक्सीफाई करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो you can switch to date sugar. Third important alternative of refined sugar is mishri. Mishri हमें कौन सी लेनी है? जो धागे वाली होती है, वो जो छोटे छोटे क्रिस्टल पीसेस ऑफ मिश्री आती है ना, वो नहीं लेनी है। वो जस्ट मतलब जो नॉर्मल शुगर है उसका थोड़ा सा बड़ा पार्ट होता है, उसको नहीं यूज़ करना है। हमें जो बड़े बड़े क्रंचेस ऑफ मिश्री आते हैं धागे वाला, we have to use that. आप उसको as a alternative to sugar use कर सकते हैं, किसी भी जगह यूज़ कर सकते हैं। जो चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, दूध पीते हैं, खीर बनाते हैं, वट एवर you put, आप धागे वाली मिश्री को मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए, वो आप यूज़ कर सकते हैं। आपको पता है धागे वाली जो मिश्री है है तो शुगर ही, बट इस पर कोई भी केमिकल प्रोसेस नहीं हुई होती है, जिससे ये हमारे बोन की डेंसिटी भी बढ़ाती है और ये ना कूल इन नेचर होती है, कहते हैं ना ठंडी होती है। इसको खाने से हमारे को मतलब गर्मी सी फील नहीं होती, ये ठंडी होती है। और ये रिच होती है calcium, magnesium, iron and antioxidants में। तो you can easily switch to धागे वाली मिश्री, ये कहीं भी किराने की शॉप पे इजीली अवेलेबल हो जाएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट is honey. आपको पता है जो हनी है ना, उसका जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो बिल्कुल हमारे ब्लड के समान है, मतलब दोनों का केमिकल कॉम्पोजिशन बहुत सेम है। तो आप जब भी हनी लेता है उसका हमारी बॉडी में बड़ा अच्छा एब्जॉर्प्शन होता है और it is high in antioxidants and antibacterial होती है। ये हमारे को ब्रेन का एक टॉनिक की तरीके से काम करती है। You should start taking honey. आप दूध में डाल के या आप पानी में नींबू के साथ ले सकते हैं। आपको पता है हनी लेने से हम लोगों का वेट भी बहुत जल्दी रिड्यूस होता है, आप बेली फैट रिड्यूस कर सकते हैं और honey is a tonic to our body. You should start taking honey by today only. Fifth number is stevia. आपको पता है स्टीविया आजकल लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करने लग गए हैं। इसका एक रीज़न ये भी है कि stevia is twenty five percent more sweeter than refined sugar और जो स्टीविया है उसका ग्लाइकोसेमिक इंडेक्स ज़ीरो है, तो इसका बिल्कुल बॉडी में एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, तो साइड इफ़ेक्ट तो हो ही नहीं सकता। और जितने भी लोग अपना वेट लॉस करना चाहते हैं या फिर कैलोरी काउंट करते हैं तो it has zero calorie, तो this is the best product they can use stevia. इसमें कोई कैलोरी नहीं है तो वेट गेन होने का कोई चांस नहीं है and it is very good alternative to normal sugar. बस इसका एक साइड इफ़ेक्ट होता है कि स्टीविया खाने के बाद ना हमारे मुंह में आफ्टर शुगरी सा थोड़ा सा टेस्ट रह जाता है, ये इसका नेचर है। बट अगर आपको इस चीज़ से प्रॉब्लम नहीं है then you can use it very happily. Another very important last is jaggery. आपको पता है गुड़ या गुड़ की शक्कर ये हमारे लिए बहुत हेल्दी alternative है, है तो ये शुगर केन से ही बनती है, पर इस पर कोई ऐसी खास केमिकल प्रोसेस नहीं होती, जिसके कारण ये हमारा हीमोग्लोबिन को हाई करती है, हमारे को हमारे लिवर हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देती है। जिन लोग को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है उनको तो जैगरी, चाहे वो गुड़ साबुत लें या फिर पाउडर फॉर्म में, वो जैसे मर्जी ले सकते हैं, उनका पेट बड़ा अच्छे से साफ़ होगा। और आपको जो थकावट दिन में रहती है या कुछ भी आपको लगता है कि ड्राउजीनेस, थकान, ये सब दूर हो जाएगी। I hope you all like. आपको पता है अगर हम ये सब ऑल्टरनेटिव यूज़ करेंगे फॉर ट्वेंटी वन डेज़, आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी। आपको जितनी थकान रहती है, चक्कर आते हैं, या फिर आपको हीमोग्लोबिन कम रहता था, मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो था, your metabolism will be very fine, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो ट्राई टू टेक दीज. कोई भी आप ऑल्टरनेटिव यूज़ कर सकते हैं, but you should stop using sugar so that you can take healthy alternative to that. Thank you for watching and please do like and subscribe and share with your friends.